मतुरा के थानागोवी नगर शेत्र में पेट्रोल पंप के समीप उस समय हड़कम मच गया जब एक स्कूटी के पेट्रोल टंकी में वेल्डिंग करते समय भीशनाग लग गई पेट्रोल पंप करमचारियों में मचा हड़कम दरसल ये मामला है थाना गुवे नगर के मसानी शेत्र का जहां पेट्रोल पंप के समीब स्कूटी के टंकी में वेल्डर वेल्डिंग कर रहा था तभी अचानक टंकी में पेट्रोल के कारण आग लग गई और आग ने अपना विक्राल रूप ले लिया और देखते ही देखते स्कूटी पूरी तरह से खाक हो गई स्कूटी में आग लगने के कारण रागीरों में भी सड़क पर हड़कम मच गया और कुछ दूर भागने लगे नस्दीक पेट्रोल पंप होने के कारण पेट्रोल पंप कर्मियों के भी हाथ पेर पूल गई और आनन पानन में पेट्रोल पंक कर्मियों ने चार फायर सिलेंडर से आग बुझाने की कोशिश की लेकिन आग इतना विक्राल गूप ले चुकी थी कि चार फायर सिलेंडर यूज होने के बाद भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका क्योंकि आग स्कूटी की पेट्रोल टंकी में लगी थी इस मामले में साफ तोर पर स्कूटी मालिक और वेल्डिंग करने वाले व्यक्ति की लापरवाही सामने आई है अगर यह आग पेट्रोल पंप तक पहुन जाती तो एक बड़ा हाथसा भी हो सकता था फिल्हाल इस मामले में कोई इताहत नहीं हुआ है जढ़ जागे कवर वई दिने का तरी कुछी हुआ इंद्रीजी जी जी क्या आग लगी कैसे आग लगी कुछ बताएंगे मुले क्या हैं तो एक भी में कि पांने दॉट्रीप लगी कसी धाht तक पोई तक धाहिक में रिपाई परалог में हुआ है काम भाउठी था और और पिल्दिक पेट्रूल की तब माम कहीं जारी तो कहीं भी हो काम आइं रिस्की काम था तो कहीं हो दिसकी आगी तह तो अपना प्रेस दगा आपको डरनी लगा बिलकुल पैटॉल की टंगी के पास तो आग भुजाने का प्रयास कर रहे थे और जादा डर तो जब होता है जब हमारे पंप माइक पहुंचाती है वहां तो बारूर के कोला दबे हुए है जब तक आग ज़्दा रूप रूप जाड़ रूप डाड़ नेचाटी के तंगी में है पैठल तंगी बाग लगने से वो जादा बिग्राल हुप खोगा हुए है और हमारे सुलेंडर चार जार फथादम होगे उसकर जब आग नेगे यह तो आपको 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 पूरा ज एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बचन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं